हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे सूजी से बने हुए बहुत ही सॉफ्ट दानेदार पेड़ा बर्फी की रेसिपी। ये रेसिपी बहुत ही स्वादिष्ट बनके तैयार हुई है। I hope आपको पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स, आइए देखिए सूजी से बने हुए पेड़ा बर्फी की रेसिपी कैसे बनाते हैं। यहाँ पे गैस पे एक कढ़ाई चढ़ाएंगे और इसमें डालेंगे एक cup सूजी। सूजी को भुनेंगे। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे और इसे ड्राई रोस्ट करेंगे चार से पाँच मिनट तक। लगातार सूजी को चलाते रहेंगे और इस तरह से चलाते हुए चार से पाँच मिनट तक सूजी को अच्छे से भून लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे सूजी भून चुकी है, तो इसमें ऐड कर देंगे तीन टेबलस्पून घी। गैस का फ्लेम इस समय लो कर लेंगे और घी को सूजी में अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद अब हम इसको लगातार चलाते हुए चार से पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर भुनेंगे। जैसे जैसे ये भुनते जाएंगे सूजी का कलर हल्का सा चेंज होने लगेगा। तो यहाँ पे सूजी को अच्छे से लगातार चलाते हुए हमने भून लिया है। यहाँ पे सूजी का कलर हल्का सा चेंज हो गया है, ये देखिए। तो इससे ज़्यादा और नहीं भुनेंगे। सूजी अच्छे से भुन चुकी है, तो अब हम इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। भुनी हुई सूजी को प्लेट में निकाल लेने के बाद इसी कढ़ाई में अब हम डालेंगे आधा cup चीनी, आधा cup पानी और यहाँ पे चाशनी बना के तैयार करेंगे। तो स्पैचुला से लगातार चलाते हुए हम इसको पकाएंगे। तो इस तरह से ये देखिए चीनी यहाँ पे अच्छे से पिघल चुकी है। अब हम इसको तीन से चार मिनट तक इसी तरह से पका लेंगे। बहुत ज़्यादा गाढ़ी चाशनी नहीं चाहिए, अच्छे से पकी हुई होनी चाहिए। तो यहाँ पे ये देखिए चाशनी अब अच्छे से बन चुकी है। और अब हम इसमें फ्लेवर के लिए इलायची का पाउडर डालेंगे। ये टोटली ऑप्शनल है। तो चाशनी यहाँ पे पक चुकी है, इसमें डाल देते हैं आधा टेबलस्पून इलायची पाउडर। इसे भी अच्छे से मिक्स करके एक डेढ़ मिनट तक और पका लेंगे। तो यहाँ पे जब चाशनी अच्छे से तैयार हो जाए तो भुनी हुई सूजी इसमें डाल के अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम लो रखेंगे और यहाँ पे ये देखिए लगातार चलाते हुए हमने सूजी को अच्छे से चाशनी में मिक्स कर दिया है। सूजी यहाँ पे चाशनी सोख रही है, ये देखिए। तो अब हम इसमें ऐड कर देते हैं दो tbsp milk powder.
milk powder को भी अच्छे से मिक्स करना है और तीन से चार मिनट तक लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए मिक्स करते हुए भून लेंगे सूजी को। और तो यहाँ पे ये देखिए milk powder अच्छे से मिक्स हो गया है और इसे हम थोड़ी देर तक और भून लेते हैं। तो अब हम इस समय गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसके बाद इसमें डालेंगे चार tbsp desiccated coconut यानी कि नारियल का बुरादा। गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और नारियल के पाउडर को अच्छे से सूजी में मिक्स कर लेंगे। अब ये डो अच्छे से बनके तैयार हो गया है। तो अब हम इसको अलग प्लेट में निकाल लेते हैं और थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। इसके बाद पेड़े बनाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने अलग प्लेट में निकाल लिया है और अब ये थोड़े ठंडे हो गए हैं, हम इसको हाथ से छू सकते हैं। तो एक नींबू के साइज़ के आकार का यहाँ पे डो लेंगे और इसको हाथ पे ऐसे गोल करके पेड़े का शेप दे लेंगे। तो आप चाहे तो बिल्कुल गोल चपटा भी बना सकते हैं। मैंने इसको इस तरह से हल्का सा स्क्वायर शेप देते हुए पेड़े का शेप दिया है। और ये लीजिए एक बर्फ़ी पेड़ा बनके तैयार हो गया है। इसी तरह से एक और बना के दिखाती हूँ। तो डो लेंगे और इसको हाथ पे ऐसे गोल करते हुए बर्फ़ी का शेप दे लेंगे। तो इसको हल्का सा स्क्वायर शेप देते हुए पेड़ा बर्फ़ी बना के तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एक और बन के तैयार हो गया है यहाँ पे। तो इसी तरह से एक एक करके हमने यहाँ पे सारे पेड़ा बर्फ़ी बना के तैयार कर लिए हैं और इसके ऊपर पिस्ता या फिर और कोई ड्राई फ्रूट से इसको गार्निश कर लें। और ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है, बहुत ही बढ़िया बन के तैयार हुई है। मैं आपको एक यहाँ पे तोड़ के दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।